नमस्कार, आप सभी को बाल दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज 14 नवंबर है और ये दिन हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म दिवस है। हमारे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को बच्चों के साथ विशेष लगाव था। बच्चों के साथ वो बहुत प्रेम करते थे। उन्हें इसी प्रेम के कारण उन्हें सम्मान देने के लिए हम उनके जन्मदिन को बाल दिवस के रूप में बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। हर वर्ष सभी स्कूल पूरे भारतवर्ष में इस दिन उनके सम्मान में बच्चों को ये दिन पूरी तरह से समर्पित करते हैं। उनकी आपस में बहुत सा प्रतियोगिताएँ करवाते हैं और बच्चों में आपस में आ, आप अच्छी कोऑर्डिनेशंस हो, ठीक है, एक टीम स्पिरिट हो, इसलिए ग्रुप में भी प्रतियोगिताएँ करवाई जाती है। इस बार क्योंकि कोविड काल है, सभी बच्चे स्कूल में उपस्थित नहीं थे, तो भी कोशिश की गई, मुझे लगता सभी स्कूलों वालों ने ऑनलाइन मोड पे भी प्रतियोगिता आयोजित की। इस दिवस को मनाया गया विभिन्न प्रतियोगिताओं के रूप में और कुछ एक चीज़ें जो हैं वो ऑफलाइन भी की गई। तो मैं सभी बच्चों को जो बाल दिवस के ऊपर सिर्फ यही कहूँगा कि ये जो हमारा ये जो स्टूडेंट लाइफ होती है, जो स्कूल में जो बाल्यकाल होता है, ये बहुत ही अच्छा होता है। बहुत सारे बच्चों को बुरा लगता होता है कि पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है, लेकिन लाइफ में जब सभी बड़े हो जाते हैं तो जो अगर लाइफ का सबसे बेस्ट फेज़ अगर आ, कभी कोई याद करेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने स्कूल के दिनों को ही याद करता है, क्योंकि ये समय ही ऐसा होता है जिसमें हर बच्चा ऊर्जा से भरा हुआ होता है। आ, उसमें बहुत सारी चीज़ों को सीखने की क्यूरियोसिटी होती है। आ, वो बहुत सारे फुल एनर्जी के साथ हर तरह की प्रतियोगिताओं में भाग ले सकता है। आ, सीखने की जो क्षमता रहती है वो इसी काल में, इस बाल्यकाल में ही सबसे ज़्यादा होती है। वो बहुत सारी चीज़ों से दूर एक स्वस्थ वातावरण में, एक हेल्दी जिस कंपटीशन जिसे हम कहते हैं, उस प्रतियोगिताओं में वो भाग लेता है। जीत हार से परे वो उस प्रतियोगिताओं का आनंद लेते हैं, जो कि जब बड़े हो जाते हैं तो वो उस आनंद शायद दूर दूर तक कहीं भी नहीं दिखता। तो मेरा बच्चों से यही है आग्रह रहेगा कि आप अपने जो बाल्यकाल है, आपका जो स्कूल की लाइफ है, उसे अच्छे से एंजॉय करें, उसे अच्छे तरीके से, एक व्यवस्थित रूप से सभी चीज़ों में एक बैलेंस बना के चलें, आनंद का रूप उसमें रहे, आपके जो भविष्य के लिए जो निर्धारित आपके जो लक्ष्य हैं उसके ऊपर मेहनत करें, उस लक्ष्य को पाने की कोशिश करें, क्योंकि इसी समय के बाद आपके पूरे जीवन में जब आप स्कूल छोड़ते हो तो वो पूरे के पूरे जीवन की एक दिशा निर्धारित करता है। तो सभी अध्यापक अपने बच्चों को यही चाहते हैं, यही संदेश देना चाहते हैं कि हम हर बच्चा अपने लक्ष्य को पाए, अपने जो जीवन में उन्होंने जो गोल्स रखे हैं वो उसे आसानी से प्राप्त करें। और सबसे बड़ी बात ये है कि वो देश का एक अच्छा नागरिक बने। एक अध्यापक के लिए तभी उसका अध्यापन काल या उसका जो टीचिंग करियर है वो तभी सफल माना जा सकता है जब उसके बच्चे, जब उसके पढ़ाए हुए छात्र, उसके स्टूडेंट्स सफल होंगे। तो एक सफल अध्यापक के लिए एक सफल स्टूडेंट्स का होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं सिर्फ आपसे इस बाल दिवस के उपलक्ष्य पे यही चाहूँगा कि बड़ों का सम्मान करें, अध्यापकों का सम्मान करें, बड़ों के द्वारा, अध्यापकों के द्वारा बताए गए जो मार्गदर्शन है उनसे लें, अपने जो आपके टारगेट्स हैं, आपके जो गोल्स हैं, हाँ, उन्हें प्राप्त करने के लिए जी तोड़ कोशिश करें और जीवन में हर क्षेत्र में सफलता अर्जित करें और देश के एक अच्छा और एक अनुशासित नागरिक बने। अंत में फिर से एक बार आप सभी को बाल दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।